तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है, अभिनंदन है आप सभी लोगों का। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर जुड़े हैं तो भाई अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मैं हूं डॉक्टर ललित और शुरुआत करते हैं आज के पहले प्रश्न की। देखता हूं कौन कौन से प्रश्न आप लोग हमें बताने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर। ऐसे सवाल आपको एग्जामिनेशन में बहुत ज़्यादा मिलेंगे और मैं बार बार इसी इसी तरह के क्वेश्चंस को यहाँ पर लाने की कोशिश करता हूँ जिससे कि जो आपको एग्जामिनेशन में मिल जाए। एक कोण का संपूरक कोण उसके कोटि पूरक कोण का तीन गुना है, तो कोण क्या है? सिंपल सवाल है। The supplementary angle of an angle is thrice its ordinate angle, means complementary angle, then the angle is what? सवाल आपके समक्ष है। उम्मीद करता हूं जबरदस्त तरीके से आप इसका आंसर देने की कोशिश करेंगे और मुझे पूरा विश्वास है कि आपके आंसर सही होंगे, गलत नहीं करेंगे आप। तो बहुत ही सिंपल थ्योरी है और ये मैंने आपको कल भी बताया था, यानी प्रीवियस सेशन में बताया था कि अगर आप इसकी बात करते हैं तो समझने की कोशिश करिएगा। अगर आप दो कोण को ऐड करते हैं तो अगर ए और बी को जोड़ देते हैं तो 180 आपको मिलता है, तो संपूरक कोण होते हैं यानी सप्लीमेंट्री। अगर आप दो कोणों को जोड़ते हैं उनका टोटल 90 डिग्री आता है तो उसको कॉम्प्लीमेंट्री कहते हैं। अगर मैं एक कोण का संपूरक कोण निकालने की कोशिश करूँ तो क्या हो जाएगा, 180 माइनस बी, ठीक है ना। तो सेम प्रॉपर्टी को मैं यहाँ फॉलो करूंगा। मैंने माना वो कोण एक्स है तो उसका संपूरक कोण क्या होगा, आपने कहा 180 में से x घटा दो तो उसका संपूरक कोण आ जाएगा। उसका कोटिपूरक कोण हो गया होगा, 90 में से x घटा को दोगे तो उसका कोटिपूरक कोण आ जाएगा। यानी अगर कोई कोण की वैल्यू है उसे 180 में से कम कर देंगे तो उसका संपूरक कोण यानी सप्लीमेंट्री एंगल मिलेगा। ऐसी 90 में से अगर आप उस कोण को कम कर देंगे उसका कोटि पूरक कोण मिलेगा। उसने क्या कहा था सवाल में, उसने कहा था कि उसका संपूरक कोण कोटि पूरक कोण का तीन गुना है, तो ये तीन गुना है तो कितना हुआ 180 माइनस एक्स बराबर 270 माइनस का 3x, इसको उधर भेज दिया, इसको उधर भेज दिया, तो 3x माइनस का 2x is equal to 270 minus one eighty, यानी सॉरी x, यानी 2x is equal to what, that is 90, और x is equal to क्या आया 90 by two that is 45। तो वो कोण 45 है। राइट ऑप्शन था ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है? इसको आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं बाई ऑप्शन, आप इसको बाई ऑप्शन भी कर सकते हैं। मैं इसको बाई ऑप्शन भी बता देता हूं कैसे करेंगे। अगर आपको ये बाई ऑप्शन करना है तो कैसे करेंगे, देखो अगर मैं पहला ऑप्शन चूज करता हूं तो 150 का संपूरक कोण क्या होगा 130, क्योंकि इसको जोड़ने पर 180 आना चाहिए, और 50 का कोटिपूरक कोण क्या होगा दैट इज 40, इन दोनों को जोड़ के 90 आएगा। तो क्या 130 40 का तीन गुना है? आपने कहा नहीं, तो ये तो ऑप्शन गलत हो गया। 40 को देखते हैं, 40 का अगर संपूरक कोण की बात करें तो 140 और 40 का कोटिपूरक कोण की बात करें तो 50, तो क्या 140 50 का तीन गुना? आपने कहा नहीं। अब 45 की बात करते हैं, 45 का जो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल होगा 135 सप्लीमेंट्री, और इसका 45, तो क्या तीन गुना है? आपने कहा बिल्कुल तीन गुना है, क्योंकि 45 तीन 135 होते हैं। तो बाई ऑप्शन भी आप इसको चूज कर सकते हैं, ठीक है ना। तो मैंने दोनों तरीके आपको बताए हैं, अगर आपको समझ में आती हैं चीजें कि कैसे संपूर्ण कोटिपूरक निकालते हैं, दैट्स वेरी नाइस। एक और सवाल आपके स्क्रीन पर रखता हूं, ये रहा।
एक आयताकार पार्क जो है 45 मीटर लंबा और 30 मीटर चौड़ा है। पार्क के बाहरों चारों ओर 2.5 मीटर चौड़ा एक रास्ता बना है। रास्ते का क्षेत्रफल आपको बताना है। तो देखते हैं आपका जवाब क्या मिलता है। एक आयताकार पार्क है जो 45 मीटर लंबा और 30 मीटर चौड़ा है। पार्क के बाहर चारों ओर 2.5 मीटर चौड़ा एक रास्ता बना हुआ है। तो रास्ते का एरिया आपको बताना है, यानी एक रेक्टेंगुलर पार्क है जो 45 मीटर लॉन्ग और 30 मीटर वाइड है। A path 2.5 meter wide has been built around the outside of the park. तो एरिया क्या है? इसका मतलब क्या है कि आपके सामने एक पार्क है ऐसा, जिसकी लेंथ कितनी है मैं यहाँ बना देता हूँ। अगर मैं इसकी लेंथ की बात करूँ दैट इज 45 और इसकी बात करूँ 30 मीटर। उसने कहा इसके चारों एक रास्ता है ढाई मीटर चौड़ा, तो मैं इसको ऐसे बना देता हूँ जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ये हो गया रास्ता इसके चारों तरफ। अब देखो जब ये 45 है तो 2.5 यहाँ तक देखें तो ये चौड़ा रास्ता कितना है, लेंथ कितनी 2.5, ये भी 2.5 है। तो इस वाइट वाले की लंबाई कितनी होगी? आपने कहा 45 प्लस 2.5 प्लस 2.5, क्यों? ढाई मीटर लेफ्ट में बढ़ गया, ढाई मीटर राइट में बढ़ गया। तो इस वाइट वाले की लेंथ कितनी होगी? आपने कहा 50। ऐसी अगर मैं इसकी चौड़ाई की बात करूं तो ढाई मीटर इधर है, ढाई मीटर इधर है, तो चौड़ाई कितनी हो जाएगी इसकी वाइट वाले की? आपने कहा 30 प्लस ढाई प्लस ढाई पाँच पैंतीस। तो यानी अगर आप इस वाइट वाले में से इस येलो वाले का एरिया घटा देंगे तो शायद आप समझ पाएं आपको ये वाला का एरिया मिल जाएगा। ये तो सवाल है। अगर मैं बाहर वाले वाइट वाले से इस येलो वाले को घटा दूं तो मुझे जहां मैं ब्लू लाइन से टिक लगा रहा हूं मुझे इसका एरिया मिल जाएगा। तो क्या करें? तो अगर मैं बाहर वाले की बात करता हूं तो इसका कितना एरिया है? आपने कहा 50 और 35। तो बाहर वाले का एरिया कितना? लंबाई गुणा चौड़ाई, 50 गुणा 35, तो कितना हो गया? जीरो पाँच पंजे पच्चीस, पाँच तिया पंद्रह और दो सत्रह सौ पचास। तो जो बाहर वाले का एरिया है वो 1750 मीटर है। और अंदर वाले की हम बात करते हैं तो वो कितना है? 45 मल्टीप्लाई बाई 30, तो कितना होगा? आपने कहा 1350, यही आएगा ना, जीरो तीन पंजे पंद्रह, तीन चौक बारह, रख तेरह। तो यानी इस बाहर वाले का कितना है? 1750 स्क्वायर मीटर, अंदर वाले का कितना है? 1350 स्क्वायर मीटर। अगर मैं इन दोनों को घटा दूं तो रास्ते का क्षेत्रफल निकल आएगा ना, आपने कहा 400 मीटर। तो रास्ते का क्षेत्रफल 400 मीटर स्क्वायर है। समझ में आया है? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है किसी को? इट्स वेरी इजी। तो आपको बस समझना आना चाहिए कि सवाल आखिरकार कैसे हो रहा है। तो आप इजीली कॉन्सेप्चुअली समझेंगे तो ये जवाब आपके हमेशा दिमाग में रहेंगे और आप करने की कोशिश भी पूरा करें। एक और प्रश्न मैं आपकी स्क्रीन पर रख रहा हूं, ये रहा क्वेश्चन है, एक त्रिभुज के कोण 2 और 3 के अनुपात में है। त्रिभुज के कोण होंगे 30 डिग्री, 60 डिग्री, 90 डिग्री, 20, 40, 120, 40, 60, 80, 30, 90, 60। The angles of a triangle are in the ratio two is to three is to four. The angle of the triangle will be what? Let's see.
तो देखो आप सभी ये सवाल आया हुआ है सीटेट में इस तरह का। तो अगर हम बात करते हैं त्रिभुज के कोण, आप सभी जानते हैं एक ट्रायंगल है और ट्रायंगल के सभी अंतः कोणों का टोटल 180 डिग्री होता है। तो आपने कहा कि उसके कोणों का अनुपात इतना है, अगर मैं कोणों के अनुपात को ही जोड़ दूं दो प्लस तीन प्लस चार, तो आपको वो 180 डिग्री के बराबर होने चाहिए। वह तीनों कोणों को जोड़ा जाए तो 180 आना चाहिए। अब कोण की मुझे रेशो पता थे तो मैंने रेशो को ऐड कर दिया। आपने क्या देखा, चार तीन सात और दो नौ, तो नौ अनुपात एक सौ अस्सी के बराबर है। एक अनुपात किसके बराबर होगा, एक सौ अस्सी बटा नौ, तो नौ दूनी अट्ठारह, बीस डिग्री। तो जो एक अनुपात वो बीस के बराबर है, तो दो अनुपात किसके बराबर हो गया, आपने कहा दो गुणा बीस, ये चालीस के बराबर, गुणा बीस, ये साठ के बराबर, गुणा बीस, ये अस्सी। तो राइट ऑप्शन क्या, चालीस साठ और बीस। तो आपने कहा okay that is the right answer. Clear है? इसको आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, इसको आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं। आपने तो कहा था कि थोड़े से सवाल ज़्यादा हैवी होते बच्चे चले जाते हैं, तो थोड़ा सा आसान रखने की कोशिश की, आगे बढ़ाएंगे। तो क्या करते हैं, अगर आप कोई भी रेशो दिया है तो अगर ऑप्शन की तरफ आप जाकर देखें तो उस रेशो से वो पूरा पूरा कट जाता है, ठीक है ना। ओके ओके, तो दो से काटें, लेकिन नौ और छः पंद्रह तीन अठारह, ये भी एक सौ अस्सी हो रहा है, तो दो ऑप्शन मिलेंगे, तो हम डायरेक्टली कंसेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चन को कर सकते हैं। क्लियर है? हालांकि दो से तीस कटेगा, तीन से साठ कट जाएगा, चार से नब्बे नहीं कटेगा, तो ये ऑप्शन गलत है। तो अब एक्चुअली जो रेशोज दिए हैं वो क्या होते हैं, वो उन संख्याओं के मल्टीपल होते हैं, यानी वो हमेशा उनको डिवाइड करते हैं। तो इसको देखें, दो से काटे बीस कट जाता है, तीन से चालीस नहीं कटता तो ये भी नहीं होगा, दो से चालीस कट जाता है, तीन से साठ कट जाता है और अस्सी से चालीस कट, चार से कट जाता है, नहीं ये ऑप्शन करेक्ट। ओके, ऐसे भी निकाल सकते हैं। हालांकि थर्ड ऑप्शन भी है जिसको कट देंगे, लेकिन थर्ड वाले का टोटल। ओके, तो यू कैन चेक इट. मैं तो यही प्रेफर करूंगा कि आप इसको ऐसे करें, ऑप्शन का तरीका बहुत लास्ट का रखें। एक और सवाल, दो संख्याओं का मैस है तेरह और लेस है जो है वो एक हजार नौ सौ नवासी है, यदि उनमें से एक संख्या एक सौ सत्रह है तो दूसरी संख्या क्या होगी? यानी H C F of two number, it's H C F of two number is thirteen and L C M of two number is one thousand nine hundred eighty nine. If one number is one one seven in them then the other number is what? तो ये तो मैंने आपको बताया हुआ है कि अगर आपको इस तरह का प्रश्न मिलता है तो आप सब जानते हैं पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या बराबर H C F into L C M होता है। तो पहली संख्या कितनी है, आपने कहा एक सौ सत्रह, पी का नहीं पता, एच सी एफ तेरह है, एल सी एम एक हजार नौ सौ नवासी, तो बी निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, one three into one nine eight nine upon one one seven, तेरह निम्मा एक सौ सत्रह, नौ से काटे, नौ दूनी अट्ठारह, नौ दूनी अठारह, नौ एकम नौ, दैट इज Two two one. Option number three is the correct answer. तो ये बहुत सिंपल सवाल हैं आज के, और मुझे उम्मीद है कि आप इन सवालों को बहुत अच्छे से समझ भी रहे हैं और कर भी रहे हैं। दैट्स वेरी नाइस। तो बहुत सिंपल सवाल था कि पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या बराबर एलसीएम इंटू एचसीएफ होता है, तो you will get the answer. एक और सवाल आपके स्क्रीन पर चलिए रहा। क्वेश्चन है 60 मीटर इंटू 40 मीटर इंटू 30 मीटर की माप का एक घनाभाकार गोदाम है। इस गोदाम में कितने घनाभाकार बक्से रखे जा सकते हैं यदि एक बक्से का आयतन 0.8 मीटर क्यूब है? ओके, बताते हैं अभी। ओके, लेट्स अंडरस्टैंड. क्वेश्चन आपके सामने है और चाहूंगा जवाब मिले। तो सवाल आपके सामने है कि 60 मीटर, 40 मीटर, 30 मीटर माप का एक घनाभाकार गोदाम है, एक क्यूबॉइड है, उसके अंदर आपको कुछ बक्से रखने हैं और बक्से का डायमेंशन जो है वो 0.8 मीटर क्यूब है। तो इनमें से कितने बक्से आप रख सकते हैं? तो मोटी सी बात ये हुई दोस्तों कि ये मेरे पास एक घनाभाकार गोदाम है जिसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई हमें दी हुई है ऐसे करके, है ना, और आपको बताना है कि इसमें कितने ऐसे ऐसे बक्से रखा जा सकते हैं जिसका वॉल्यूम जो है, देखो आयतन दिया है 8 मीटर क्यूब है। तो अगर आप पूरे घनाभ यानी पूरे गोदाम के वॉल्यूम में एक बक्से के वॉल्यूम का डिवाइड कर दें तो शायद आपको आसानी से उत्तर मिल जाए, है ना। हाँ, करवा रहा हूं मंजू। ओके, तो अगर आप इस पूरे घनाभाकार गोदाम में ये 0.8 का डिवाइड कर दें, यानी उस छोटे बक्से का डिवाइड कर दें, तो आपको पता लग जाएगा कितने बक्से आएंगे। तो आपने वही किया, तो आपने कहा 60 मीटर मल्टीप्लाई बाई 40 मीटर मल्टीप्लाई बाई 30 मीटर, ये तो उसका एल बी एच हो गया घनाभ का, और इसका वॉल्यूम कितना 0.8, तो इसको मैंने यहाँ से करके 0 बढ़ा दिया, आठ पंजे चालीस, तो छः पंजे तीस, तीन नब्बे, तो नब्बे हजार बक्स। There is 90,000 boxes you can put of the dimension 0.8 meter cube. Clear है? समझ में आ गया? नमस्कार सभी को, मेरा प्यार भरा नमस्कार जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं और जो भी जुड़ रहे हैं। चलिए, तो एक सवाल आसान था, आपने घनाकार गोदाम में डिवाइड कर दिया अपने एक बक्से का। एक और सवाल, कुछ पेडागॉजी के सवाल रखे हैं आज, बहुत दिन से पेडागॉजी के सवाल नहीं लिए हैं आपसे। अंकगणित शिक्षण का उद्देश्य क्या है? दैनिक जीवन में कार्य हेतु, मजदूरी एवं व्यवसाय हेतु, व्यवहारिक उपयोग हेतु, या ये सभी? ये तो बड़ा आसान सवाल है। The purpose of teaching arithmetic is what? For daily life work, for wages and business, for practical use या ऑल ऑफ दीज। देखिए, अगर हम अंक गणित को पढ़ाते हैं तो उसका उद्देश्य क्या होता है कि बालक दैनिक जीवन में गणित का प्रयोग सीख जाए। अगर बालक कोई भी व्यक्ति है, समाज में पढ़ता है, लिखता है, कामयाब नहीं होता है, तो चाहे वो मजदूरी वर्ग का हो, चाहे वो बिजनेसमैन हो, चाहे वो नौकरी वाला हो, हर किसी को गणित इसलिए पढ़ना चाहिए क्योंकि दैनिक जीवन में उसको आवश्यकता होती है गणित का हिसाब जोड़ने की। और व्यवहारिक उपयोग मतलब अप्लाइड, यानी आप प्रैक्टिकल यूज कैसे करते हैं, जब आप गणित की टर्म को दैनिक जीवन में लागू करते हैं। जैसे एक बच्चे ने आपसे बोला कि वो मेरी आधी चॉकलेट खा गई, तो ये देखो है तो गणित, लेकिन चॉकलेट को आधा कर दिया उसने, लेकिन दैनिक जीवन के सेंटेंस में आपने गणित का उपयोग कर दिया, तो उसको बोलते हैं व्यवहारिक। गणित की ब्रांच के अलावा आप गणित को कहीं और प्रयोग करते हैं, तो ये सारे ही ऑप्शन एकदम करेक्ट हैं। गणित की सर्वप्रथम विकसित शाखा कौन सी है? The first developed branch of mathematics is what? अंकगणित, बीजगणित, सांख्यिकी या ज्यामिति। इनमें से गणित की सर्वप्रथम विकसित शाखा आपको बतानी है। The first developed branch of mathematics, arithmetic, algebra, statistics और ज्योमेट्री। मैं अच्छा हूं बीबा। तो यहां पर सब लोग अपना आंसर देने की कोशिश कर रहे हैं ए, और जो किसी हद तक एकदम सही जवाब है। सही जवाब कैसे मैं आपको बता देता हूं, देखिए समझने की कोशिश करिएगा। अंक गणित की जो सर्वप्रथम विकसित शाखा है क्यों माने गए अंक गणित? देखिए हमारी जो संस्कृति वो वैदिक काल से चली आ रही है। आप सब जानते हैं ना कि वैदिक काल से हम लोग, हमारी संस्कृति का विकास हो चुका है। और वैदिक काल क्यों कहा गया? क्योंकि उसमें वेद बने थे और वेद चार थे, जिनमें ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद और यजुर्वेद थे। और इसमें जो ऋग्वेद था वो सबसे प्राचीनतम वेद है, और सबसे प्राचीनतम वेद ऋग्वेद में 1028 सूक्तियां उन पर नंबर पड़े हुए हैं। यानी वहां पर क्या पड़ा हुआ है, वहां पर नंबरिंग पड़ी है कि सूक्ति 1 2 3 4। तो वो 1028 जो सूक्तियां लिखी, इसका मतलब जो अंक बताए गए वो वैदिक काल से विद्यमान है। तो हमें अंक गणित के साक्ष्य वैदिक काल के ऋग्वेद से मिलते हैं, और ऋग्वेद सबसे प्राचीनतम वेद है, इसलिए हम कह सकते हैं कि अंक गणित सबसे प्राचीनतम शाखा है जो विकसित हुई थी गणित की। क्लियर है? Very good. मनुष्य के जीवन में जिन गतिविधियों में गणित का सर्वाधिक प्रयोग होता है वो कौन सी हैं? मनोवैज्ञानिक रूप से, सांस्कृतिक रूप से, सामाजिक रूप से, आर्थिक रूप से। The activities of human life in which mathematics is used the most is psychologist, cultural, socially, economical. 8 का डी, क्या बात है, एब्सोल्युटली राइट आंसर 8 का डी बताया जा रहा है, एकदम सही आपने कहा है, क्योंकि इस समाज में कोई भी व्यक्ति है, चाहे वो ठेले वाला है, मजदूरी वाला है, जूते वाला, चप्पल वाला, रिक्शे वाला, वकील, मोची, बढ़ई, इंजीनियर, डॉक्टर, कोई भी है, आर्थिक रूप से वह गणित का प्रयोग जरूर करता है, पैसे संबंधी सॉल्यूशंस वो जरूर करता है, इसलिए आर्थिक रूप से सबसे ज्यादा यूज होता है। उसके अलावा दूसरे नंबर पर सामाजिक रूप से। अगर ये ऑप्शन आर्थिक और सामाजिक साथ आता तो मैं इसको लगाता, क्योंकि आर्थिक और सामाजिक साथ साथ चलते हैं। ओके, वेरी गुड। एक और सवाल, चलो, निम्नलिखित में से कौन सी विधि देखो सुनो समझो के सिद्धांत पर आधारित है? यह सवाल रीट में पूछा गया था अभी, ये सवाल अभी उत्तराखंड टेट में पूछा गया था और बड़ा सिंपल सवाल है। ऐसे सवाल आए थे तो आपको तो आनंद आ जाएगा। कौन सी विधि देखो यानी लुक लिसन एंड अंडरस्टैंड पर डिपेंड करती है? इट्स लेबोरेटरी मेथड यानी प्रयोगशाला विधि, प्रदर्शन मेथड यानी डिस्प्ले मेथड या डेमोन्स्ट्रेशन मेथड भी इसको बोल देते हैं, व्याख्यान विधि यानी लेक्चर मेथड, और रिसर्च मेथड यानी अनुसंधान विधि या अन्वेषण मेथड इसको कह सकते हैं, या खोज विधि भी कह सकते हैं। और यहां पर सब लोगों का जवाब मिलेगा बी एकदम सही, क्योंकि प्रयोगशाला विधि से अगर हम प्रदर्शन विधि की बात, it is called demonstration method. इसका यूज कहाँ होता है? जब आप डेमोन्स्ट्रेशन मेथड का प्रयोग करते हैं, इसका मीनिंग क्या है कि आप किसी भी प्रोजेक्ट को एक्सप्लेन कर रहे हैं, किसी मॉडल को एक्सप्लेन कर रहे हैं या कोई प्रैक्टिकल बच्चों को समझा रहे हैं, तो वहां डिस्प्ले मेथड यानी क्या होता है, डेमोन्स्ट्रेट करना पड़ता है चीजों को। तो इस विधि में बच्चा देखता भी है, सुनता भी और समझता भी कि वो क्या है। Look like a practical approach. Right option था डिस्प्ले मेथड या डेमोन्स्ट्रेशन मेथड। कोई छात्र 5050 को 550 लिखता है, इसका अर्थ क्या है? ना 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 आयुष, इट्स डिस्प्ले मेथड। कोई छात्र 5050 को 550 लिखता है, इसका अर्थ है कि उसे स्थानीय मान की अवधारणा स्पष्ट नहीं है, संख्याओं का ज्ञान नहीं है, गणित का ज्ञान नहीं है या उसे जोड़ने का ज्ञान नहीं है। एक बच्चा है जो 550 उसको बोला गया, उसने 5050 को उसने 550 लिख दिया, यानी 5050 को लिखना था, उसने उसको 550 लिख दिया। इसका मतलब क्या है? तो जब भी बच्चा किसी संख्या को लिखते समय जीरो को लगाना भूल जाए मिड में या लास्ट में, तो मतलब क्या है, उसे कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है स्थानीय मान का। क्यों क्लियर नहीं है? क्योंकि आप पढ़ो इकाई दहाई सैकड़ा हजार, लेकिन यहाँ उसने इकाई दहाई सैकड़े में ही काम खत्म कर दिया, यानी वह स्थानीय मान की संकल्पना को बहुत अच्छे से नहीं जानता है, उसको स्पष्ट नहीं है कि स्थानीय मान क्या होता है, इसी वजह से उसने गलत लिख दिया है। क्वेश्चन एक और, 20 सेंटीमीटर भुजा के समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या है? The area of a equilateral triangle of side 20 centimetre. तो 20 सेंटीमीटर का है एक भुजा किसी भी समबाहु त्रिभुज की, आपको बताना है उसका एरिया। तो मुझे उम्मीद है इसका एरिया तो आप आसानी से निकाल देंगे और शायद कोई भी दिक्कत, शायद परेशानी, चिंता नहीं होगी आपको। लेट्स सी, देख लेते हैं जवाब क्या मिलता है।
देखो समबाहु त्रिभुज को पहले समझ लो। समबाहु त्रिभुज का मीनिंग होता है जिसकी सारी भुजाएं बराबर होती हैं, ऑल साइड्स आर इक्वल। अगर ये ए है तो ये भी ए है और ये भी ए है। और समबाहु त्रिभुज का अगर हम क्षेत्रफल निकालने की कोशिश करते हैं तो क्या होता है, शायद आप सभी जानते हैं और आपको पता भी है कि रूट तीन बटा चार इंटू ए स्क्वायर होता है। ये कैसे आया मैं बता दूंगा आपको अभी, ये कैसे आया मैं इसको भी बता देता हूं आपको, लेकिन पहले सवाल कर लेते हैं। तो root three upon four into बीस का स्क्वायर, क्योंकि भुजा बीस थी ना, तो ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाई ट्वेंटी, तो चार पंजे बीस, बीस पंजे सौ, रूट तीन। अब ये कैसे आता है इससे, इसको भी बता देता हूं। कई बार आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर ये आया कैसे, आपके दिमाग में प्रश्न जरूर उठता होगा कि सर ये आपने इस कैसे बनाया। तो देखो आप सभी जानते हैं हीरोन्स फॉर्मूले को सभी जानते हैं ना, S into S minus A, S minus B, S minus C का वर्गमूल होता है, जहां पर एस क्या होता है, एस होता है सेमी पेरीमीटर, एस क्या होता है सारी भुजाओं का टोटल अपॉन टू। अब ये सारी भुजाएं तो ए हैं, तो सारी भुजाओं का टोटल कर दिया आपने और टू से कर दिया, तो एस का वैल्यू कितना मिला, थ्री अपॉन टू ए। ठीक है, ऐसे यहाँ पर अब इसकी वैल्यू पुट कर दो आप, एस का वैल्यू कितना, तीन बटा दो ए इंटू तीन बटा दो ए माइनस ए, क्योंकि सारी भुजाएं ए हैं, ए बी सी सारी भुजाएं ए हैं, तो आप इसको ऐसे पुट कर सकते हैं, three upon two A minus A, three upon two A minus A, इसका वर्गमूल। अब क्या करें, ये हुआ three upon two A into, जब तीन बटा दो ए से एक ए गया तो एक बटा दो ए गुणा one by two A multiply one by two A. अब हमने इसका क्या कर दिया, वर्गमूल निकाल। देखो एक दो तीन चार, तो कितने जोड़े हैं, एक जोड़ा एक का ये रहा, एक ये रहा, तो आपने बाहर निकाल दिया इस जोड़े को, तो ये ए स्क्वायर तो ये आ गया, दो का जोड़ा ये रहा, दो का जोड़ा ये रहा, तो कितना हो जाएगा दो गुणा दो, और अंदर क्या बचा सिर्फ रूट तीन। इसलिए फॉर्मूला क्या बना, रूट तीन बटा चार इंटू ए स्क्वायर। बात समझ में आ गई कि कोई पूछने लगे आपसे तो ये कब हुआ कैसे आया, तो you can easily explain to anyone कि ये फॉर्मूला हीरोन्स फॉर्मूले को अगर हम लगाएं तो डेवलप कर सकते हैं डायरेक्टली। ओके, बहुत बढ़िया। एक और प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा। साढ़े सात बजे होती है मंजू। यदि दो वृत्तों की परिधियों में तीन और एक का अनुपात है तो वृत्त के क्षेत्रफल में अनुपात क्या होगा? वृत्त की दो परिधियां दी हैं आपको, उन परिधियों में जो अनुपात है वो तीन एक का है, तो वृत्त के क्षेत्रफल में क्या अनुपात होगा? Three four, nine one, five six या टू थ्री। देखते हैं जवाब।
बहुत तेजी से आंसर मिला है आपका, very good Manohar, very good Biba. देखो ये दो वृत्त हैं, एक वृत्त ये रहा और एक वृत्त ये रहा। इसकी जो परिधि है, परिधि को क्या बोलते हैं, टू पाई आर वन, इसकी तो वो कितनी है तीन अनुपात में, इसकी कितनी है टू पाई आर टू बराबर वन। तो अगर मैं इसका रेडियस का अनुपात निकालूं तो उसने बोला two pi R one upon two pi R two is equal to three upon one है। तो आपने टू पाई से टू पाई कट दिया तो R one upon R two आया तीन बटा एक। अब क्या करें, क्षेत्रफल क्या होता है पाई आर स्क्वायर, तो R one square upon pi R two square, pi से पाई कट गया, R one upon R two का वैल्यू आपको पता है तीन बटा एक, इसका स्क्वायर कर दें तो नौ बटा एक is the right answer. Clear है? बहुत आसान सवाल था, थोड़ा सा लगाना था लॉजिक। अगर आपको देखो फिर बता दूं, परिधि दी है, चाहे आपको व्यास दिया है, चाहे आपको त्रिज्या का अनुपात दिया है, इनमें से कुछ भी हो, चाहे वो आपको सरकमफ्रेंस दिया है, चाहे आपको डायमीटर दिया है, चाहे रेडियस दिया है, इनका अनुपात कभी नहीं बदलता, वो तीनों एक ही अनुपात में कम और ज्यादा होते हैं, तो उनका एरिया हमेशा उनका स्क्वायर होता है, याद रखिएगा, उस अनुपात का वर्ग अनुपात होता है, ठीक है ना, डुप्लीकेट रेशो होता है, बस इतनी समझ लीजिएगा बात। कब कब, जब परिधि भी या तो परिधि दी हो, अगर यहाँ ये आ, इसको व्यास बोलता ना, व्यास का अनुपात इतना है तो भी आंसर यही होता, अगर वो रेडियस बोलता ना त्रिज्या का अनुपात ये है तीन एक, तो तब भी यही आंसर होता, ठीक है। तो answer will remain same always अगर इन तीनों में से कोई भी चीज दी है। एक और सवाल, एक घनाभ की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई का अनुपात छह, पांच और चार है। यदि उसका संपूर्ण पृष्ठ 5328 सेंटीमीटर स्क्वायर है तो उसकी लंबाई, चौड़ाई एवं ऊंचाई क्या होंगी, ये आपको बताना है। The ratio of length, breadth and height of a cuboid is 654. If its entire page, यानी surface area is 5328 centimeter square, then its length, breadth and height will be what? सवाल अच्छा है, करने की कोशिश करिएगा, you will get the answer easily अगर आप इसको सही से समझेंगे तो। घनाभ की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई का अनुपात दिया है जी। देखो आप सभी जानते हैं, अगर मैं किसी घनाभ का क्या दिया, संपूर्ण पृष्ठ, ये संपूर्ण पृष्ठ दिया है, तो संपूर्ण पृष्ठ क्या होता है, शायद आपको याद हो, two into L B plus B H plus H L होता है, क्योंकि एल जो है वो सिक्स है, फाइव और फोर है, तो मैंने इसको आपको समझाने की बता रहा हूँ, सिक्स एक्स, फाइव एक्स और फोर एक्स मान लिया। इससे आपको फायदा क्या मिलेगा, आप आसानी से क्वेश्चन को समझ पाएंगे। तो अगर मैं बात करूं टू इंटू एल बी, तो एल बी कितना हो गया, आपने कहा six x multiply by five x plus five x multiply by four x plus H L कितना हो गया, आपने कहा four x multiply by six, यही तो हुआ। और वो किसके बराबर होगा, पांच हजार तीन सौ अट्ठाईस के बराबर होगा, क्योंकि ये उसका संपूर्ण पृष्ठ है। तो हमने क्या देखा, छह पंजे तीस, तो तीस एक्स स्क्वायर प्लस बीस एक्स स्क्वायर प्लस चौबीस x square is equal to five three two eight. सबको जोड़ें तो कितना हुआ, बीस पचास चौहत्तर, यानी two into seventy four x square is equal to five three two eight. या आप कह सकते हैं एक्स स्क्वायर इज व्हाट, आपने कहा five three two eight upon two into seventy four. Clear है? ओके, अब दो से इसको डिवाइड कर देते हैं तो दो दूनी चार, दो छिक्का बारह, दो छिक्का बारह, दो दो छिक्के आठ। अब इसको चौहत्तर से डिवाइड कर देते हैं। अगर मैं इसको सेवेंटी फोर से डायरेक्ट डिवाइड करता हूँ तो सेवेंटी फोर वन जा सेवेंटी फोर तो नहीं जाएगा, तो कितनी बार जाएगा भाई, टू सिक्स सिक्स फोर में अगर मैं डिवाइड करता हूँ सेवेंटी फोर का तो it will give you I think thirty six, तो छत्तीस आपको मिल जाएगा। अब क्या हुआ, तो एक्स स्क्वायर का वैल्यू छत्तीस, तो एक्स का वैल्यू कितना होगा, छत्तीस का वर्गमूल बराबर छः। तो जो अनुपात है वो छः है, यानी उसकी लंबाई कितनी थी, आपने कहा सिक्स एक्स, तो कितना हो जाएगा छः गुणा छः बराबर छत्तीस। उसकी चौड़ाई कितनी थी फाइव एक्स, यानी पाँच गुणा छः बराबर तीस, और उसकी ऊंचाई कितनी थी फोर एक्स, तो फोर एक्स मतलब चार गुणा छः बराबर चौबीस। तो क्या आंसर आना चाहिए, छत्तीस, तीस और चौबीस है कोई right option, option number C. Clear है? ये तो था बेसिक तरीका जैसे आप इस क्वेश्चन को करते हैं। इससे पहले मैंने एक ट्रिक बताया था आपको, थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा। मैंने क्या बताया था, मैंने आपको बताया था अगर आपको लंबाई चौड़ाई ऊंचाई का रेशो दिया है और उत्तर में आपको आंसर लिखा है कौन सी लंबाई चौड़ाई होंगी, तो हमेशा याद रखिएगा कि इनके जो रेशोज हैं वो उन लंबाई को हमेशा काटेंगे। ये जो रेशोज हैं वो उस लंबाई को हमेशा डिवाइड करेंगे, और वो कैसे डिवाइड करेंगे उसको दिखा देते हैं। देखो कैसे, यानी छह जो है वो पहले वाले ऑप्शन को डिवाइड करेगा, दूसरे वाले को पांच और तीसरे वाले को चार। देखो छह बीस से को नहीं काटता तो ये ऑप्शन नहीं होगा, अड़तीस भी छह को नहीं काटता ये नहीं होगा, छत्तीस को छह काटता है, बीस को तीस को पांच काटता है और चौबीस को चार काटता है, यानी ये ऑप्शन है। तो within a second you can find out the answer. लेकिन आपको बेसिक भी आना चाहिए कि ये होता कैसे है, क्योंकि आंसर तो ढूंढ लेंगे लेकिन उसके पीछे जो राज छिपा है वो भी आपको जरूर पता होना चाहिए। तो राइट ऑप्शन क्या है, ऑप्शन नंबर तीन, that is thirty six, thirty and twenty four. ये इजी लगा होगा आपको, तो उस वाले से तो बहुत मेहनत करनी पड़ रही है, इसे तो चुटकियों में हो जाएंगे सवाल। तो now you can use your चुटकी and you can do the answer in examination. Okay, एक और प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर। संलग्न चित्र में एंगल ए का मान आपको बताना है। संलग्न चित्र में ए का मान क्या है, सवाल आपके समक्ष है, तो मैं चाहूंगा आपका जवाब मुझे मिले तेजी के साथ। इस ए का मान आपको बताना है 54, 72, 36 या फिर 75।
तो यहाँ पर बहुत जल्दी से आंसर मुझे मिल जाएगा ऐसा मुझे उम्मीद है, क्योंकि आप सभी जानते हैं इस सवाल का आंसर क्या होना चाहिए, लेकिन थोड़ा करने में टाइम लग सकता है। तो मुझे उम्मीद है कि करने में टाइम लगाएँ और सवाल का सही उत्तर देने की कोशिश, गलत ना दें, ठीक है ना, गलती नहीं होनी चाहिए जी। और यहाँ पर चौवन आंसर मिलने लगा, बहुत ही तेजी के साथ आपका आंसर 54 आ रहा है, बहुत बढ़िया, 14 का ए। चलिए बहुत अच्छा जवाब आपने दिया है, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है ये जवाब गलत है। 54 is not the right answer. आपको पता है आप क्या सोच रहे हैं कि दीर्घ खंड में बना कोण अंतःखंड में बड़े कोणों का आधा होता है, यानी ये ओ है 108 का, तो इसका आधा करोगे तो चौवन हो जाएगा यहाँ पर, है ना, ऐसे। लेकिन ये गलत है, वो तभी होता है जब इसके चारों तरफ ये अंतःवृत्त, यानी इसके चारों तरफ वृत्त बना हो। अगर इसके अंदर वृत्त बना है तब इसका बात को आप कर सकते हैं, लेकिन विदाउट वृत्त यू कैन नॉट डू. अक्षय कैसे हैं आप, है ना। तो वृत्त के आधार पर तो आप कर सकते हैं, अगर ये किसी का अंतःवृत्त होता, किसी वृत्त के अंदर समबाहु त्रिभुज होता, देन यू कैन डू, लेकिन now you can not do look like this. अब समझते हैं सवाल को कंसेप्चुअली ये कैसे होता। अब देखो ये ट्रायंगल है एक बी ओ सी, तो बी ओ सी की अगर मैं बात करता हूं तो मैं कह दूं x प्लस वाई प्लस एक सौ आठ बराबर एक सौ अस्सी, यही होता है ना। अगर मैं इस त्रिभुज के ओ, मैं बोल रहा हूं बी ओ सी के बारे में, तो तीनों भुजाओं, तीनों कोणों का टोटल 180 होना चाहिए। क्लियर है? ऐसी ही अगर मैं x प्लस वाई का वैल्यू यहां से निकालूं तो क्या हो जाएगा, आपने कहा 180 माइनस का 108, तो x plus y is equal to seventy, ये 72 होना चाहिए। क्लियर है? ये बात आपको समझ में आ गई, बहुत बढ़िया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब क्या करें आगे, अब इस बड़े वाले कोण की बात करते हैं, तो यहां तो दो एक्स थे, तो अगर मैं एबीसी के बारे में बात करूं आपसे तो क्या हो जाएगा, देखो angle A plus B plus C is equal to एक सौ अस्सी होना चाहिए, लेकिन आपको जो एंगल बी दिया वो कितना टू एक्स दिया है, तो A plus two x plus two y is equal to एक सौ अस्सी। बात समझ में आ रही है? आपने कहा बिल्कुल आ रही है। तो क्या लिख लूं इसको, A plus two into x plus y is equal to एक सौ अस्सी। आपने कहा सही है एकदम बिल्कुल। तो आपने क्या काम किया, तो क्या करें, आपने काम किया बहत्तर पुट कर दिया, एक्स प्लस वाई आपने यहां निकाला, तो a plus two into seventy two is equal to one eighty, तो a is equal to what, एक सौ अस्सी माइनस का एक सौ चवालीस, तो a is equal to thirty six degree, that is the right answer. तो ऐसे सवालों में गलत नहीं करना है आपको, कभी गलती कर दो। छत्तीस होगा ना, मैंने कहा सेवेंटी टू बोला, ये तो आप लोग बोल रहे हैं, मैंने तो कुछ बोला ही नहीं है। मैंने कहा x plus y seventy two होगा, Is it clear? तो राइट ऑप्शन किसी का सही नहीं है अभी तक, राइट ऑप्शन किसी ने भी सही नहीं दिया। आप लगा लो, आप अगर ऐसा सवाल आपको एग्जाम में मिल गया तो it will create a problem for you. देखने में इतना आसान लग रहा है, करने में आप इसको गलत करके आएँगे, तो गलती नहीं होनी चाहिए। Is it clear? अब सही समझ में आया है मेरे हिसाब से, आप इसको आसानी से अब कर पाएँगे। ठीक है, वेरी गुड। वैसे इसके साथ डायरेक्ट फॉर्मूला भी है कि अगर आप इसको निकालना चाहेंगे तो 90 minus angle O by two, इसको ऐसे भी कर लेते हैं कई बार, तो 90 में से 54 घटा देंगे तो शायद 36 ही आएगा, ऐसे भी कर सकते हैं। या आप इसको कह सकते हैं ओ मैंने लिख दिया तो B O C by two, इसको ऐसे भी कर सकते हैं। तो इस कोण का मान निकालोगे तो हमेशा 90 में से इस वाले कोण का आधा घटाओगे, you will get the answer. Clear है? लेकिन मैंने आपको डिटेल में समझा दिया कैसे कर सकते हैं। By shortcut you can use, इस तरह का अगर मिलता है तो इस वाले कोण का मान निकालने के लिए इसका आधा करेंगे, 90 में से घटा देंगे, you will get the answer. Okay, आगे बढ़ते हैं, एक और सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। 10 सेंटीमीटर त्रिज्या के एक वृत्त में वृत्त की जीवा केंद्र से 6 सेंटीमीटर की दूरी पर है, जीवा की लंबाई है 15। क्वेश्चन है, in a circle of radius 10 centimetre the chord of the circle is at a distance of 6 centimetre from this end center. The length of the chord is what? Yes, what will be the right answer? A, B, C या D? 10 सेंटीमीटर त्रिज्या के एक वृत्त में वृत्त की जीवा केंद्र से 6 सेंटीमीटर की दूरी पर है, जीवा की लंबाई बतानी है। अब देखो ये एक वृत्त है, मैं इस वृत्त बना देता हूं जिससे कि आपको आसानी समझ में आ जाए। फॉर एग्जाम्पल हमारा एक वृत्त है, 10 सेंटीमीटर त्रिज्या है इसकी, यानी इसकी रेडियस कितनी 10 सेंटीमीटर है। उसने बोला वृत्त की जीवा, अब ये वृत्त की जीवा हो गई, केंद्र से 6 सेंटीमीटर दूरी पर है और ये 10 है, तो आपको इसकी लेंथ बतानी थी। फॉर एग्जाम्पल ये ए है, ये बी है और ये ओ है, तो आपको ए बी की लंबाई बतानी है। तो कुछ प्रॉपर्टी शायद आपके दिमाग में होनी चाहिए, प्रीवियस में आया था, ओके। तो इसमें मतलब क्या है, आपको हमेशा पता होना चाहिए कि केंद्र से जीवा पर जब भी लाइन खींची जाती है तो उसको क्या करती है, दो भागों में तोड़ती है, बाइसेक्ट करती है। तो केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब हमेशा जीवा को बाइसेक्ट करता है, क्योंकि उसने बोला केंद्र से लंबाई नापेंगे तो लंबाई हमेशा लंब से मापी जाती है। तो यानी ये ओ डी अगर मैं इसको बोलूं ओ सी, तो ये क्या है, एक लंब है।
और प्रॉपर्टी क्या है कि जब भी आप किसी भी केंद्र से जीवा पर लंब डालते हैं तो वो उस जीवा को बाइसेक्ट करता है, उसको दो भागों में तोड़ता है। तो क्या करें, आपने कहा ओके छह ये है, दस ये, तो ये क्या हो जाएगा आठ, या पाइथागोरस से निकाल लो कि कर्ण का वर्ग बराबर आधार का वर्ग जमा लंब का वर्ग, तो इसकी वैल्यू निकल आएगी। तो आपने कहा एक्स स्क्वायर बराबर दस का स्क्वायर माइनस छः का स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर बराबर सौ माइनस का छत्तीस, एक्स बराबर चौंसठ का वर्गमूल बराबर आठ। तो ये आठ जो है इसकी लेंथ है, ये आधी आपको पता लगी है, आधी जीवा, पूरी जीवा कितनी, आधी इधर होगी ना, आठ की ये हो गई, तो ए बी कितना हो गया, दैट इज आठ प्लस आठ बराबर सोलह। क्लियर है? तो इसकी राइट आंसर क्या होगा, सिक्सटीन सेंटीमीटर की जो इसकी जीवा है उसकी लंबाई होगी। क्लियर है, बात समझ में आ गई सबको? ऐसा मेरा कोई साथी जिसको समझ में ना आया हो तो प्लीज आस्क योर क्वेश्चन। आगे बढ़ें एक और सवाल की तरफ और देखते हैं एक और सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। वन मोर क्वेश्चन। अच्छा, मन खुश हो जाता है, बहुत बहुत शुक्रिया आयुष। बाकी का नहीं होता है मन खुश। देखो बच्चे बहुत सारे आते हैं, क्वेश्चन भी अच्छे लेवल के होते हैं, बहुत सारे बच्चे आते हैं, आज तो लेवल भी मॉडरेट है, और आके देखते ही नहीं चले जाते हैं, तो इस बात से मन क्षुब्ध होता है यहाँ पढ़ाने पर। चलो खैर देखते हैं। दस लड़कियों की ऊंचाई सेंटीमीटर में मापी गई जो निम्नवत है, एक सौ तैंतालीस, एक सौ अड़तालीस, एक सौ पैंतीस, एक सौ पचास, एक सौ अट्ठाईस, एक सौ उनतालीस, एक सौ उनचास, एक सौ छियालीस, एक सौ इक्यावन, एक सौ बत्तीस। लड़कियों की माध्य ऊंचाई कितनी है? सवाल सिंपल है। Height of ten girls measured in centimeter are as follows: 143, 148, 135, 150, 128, 139, 149, 146, 151, 132. What is the mean height of this girl? तो शायद आपको पता है कि एवरेज कैसे निकालते हैं। एवरेज क्या होता है? टोटल यानी कुल योग बटे कुल संख्या, नंबर ऑफ टर्म। तो टोटल कैसे निकालें, इन सबको जोड़ना होगा। चलो जोड़ते हैं। तो जोड़ेंगे कैसे, मैं सीधा यहीं जोड़ देता हूं, लिख नहीं रहा हूं। दो और एक तीन और छः नौ और नौ अट्ठारह और सत्ताईस, आठ पैंतीस, पाँच चालीस, आठ अड़तालीस और तीन इक्यावन का एक कहाँ से लगे पाँच, पाँच और तीन आठ, पाँच तेरह और चार सत्रह और चार इक्कीस और तीन चौबीस, तो छब्बीस, छब्बीस और पाँच इकतीस और तीन चौंतीस और चार अड़तीस और चार बयालीस से लगे चार, पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, टोटल चौदह सौ इक्कीस समाया इनका। और नंबर ऑफ टर्म कितनी है, उसने पहले बताया दस है, तो दस का डिवाइड कर दें, you will get one forty two point one, that's the right answer. Right option क्या है, राइट ऑप्शन इज टू। ए क्यों होगा भाई, ये ए, ए क्यों बता, ए कैसे जोड़ा भाई, ए कैसे आया आप लोगों का, मुझे तो कुछ गड़बड़ सी लग रही है आपकी। ए तो ऑप्शन तो बी होना चाहिए, ए क्यों दे रहे हो, जोड़ने में गलती कर दी क्या कहीं?
शायद आपने एडिशन में कुछ ना कुछ गलती कर दी है। तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, इसको इजी से आप समझ गए होंगे जी, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं एक और प्रश्न की तरफ पूछ करते हैं और देखते हैं one more question for you guys, क्या इसका जवाब आप देते हैं। Let's do one more question, here go. देखते हैं जवाब क्या मिलता है इस सवाल का। आपकी स्क्रीन पर है सवाल, दीजिएगा जवाब क्या होगा। Let me see what is this. Yes, सवाल आपके सामने है। कोई धन साधारण ब्याज की दर से आठ वर्ष में दुगना हो जाता है, तो चार गुना होने में कितना लगेगा समय उसको? सवाल बड़ा आसान है, चौबीस वर्ष, सोलह वर्ष, बत्तीस वर्ष या फिर बारह वर्ष। पक्का बी, ओके देख लेते हैं बी ऑप्शन, क्या बात है। अब देखो सवाल समझो, मैं इसको फॉर्मुलेट नहीं करूंगा, नहीं फॉर्मूले से समझाऊंगा, आप कॉन्सेंट्रेट करने की कोशिश करना, ये आसानी से आपको समझ में आ जाएगा, आपको फॉर्मूला लगाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। देखो कैसे, कोई धन साधारण ब्याज की दर से आठ वर्ष में दुगना हो गया, यानी कोई धन आपके पास सौ परसेंट अमाउंट था, वो आठ साल में कितना बन गया, दो सौ परसेंट बन गया। बात समझ में आ रही है, दो सौ परसेंट बन गया ना। तो ब्याज कितना मिला, आपने कहा सौ परसेंट ब्याज मिला। और साधारण ब्याज की प्रॉपर्टी क्या होती है कि आप साधारण ब्याज प्रत्येक वर्ष बराबर होता है, तो अगले आठ वर्षों में कितना हो जाएगा, आपने कहा सौ परसेंट ब्याज और मिल जाएगा, तो ये धन तीन सौ परसेंट तीन गुना हो जाएगा। अगले आठ वर्षों में क्या हो जाएगा, सौ परसेंट ब्याज और मिल जाएगा, ये धन चार सौ परसेंट हो जाएगा। और वो सौ को चार सौ ही बनाना चाहता है, तो कितने साल लगे, चौबीस वर्ष। तो राइट ऑप्शन ट्वेंटी फोर था और आपने गलत कर दिया है सवाल। राइट ऑप्शन इज ट्वेंटी फोर, clear है, चौबीस वर्ष। ठीक है, समझ में आया। मैंने कोई फॉर्मूला आपके सामने अप्लाई नहीं किया है, आप चाहें तो मैं इसको फॉर्मूले से करा दूंगा आपको, लेकिन अगर आप फॉर्मूले की बात करते हैं तो फॉर्मूले से आप एक्स वाई जेड मान के भी कर सकते हैं, लेकिन फॉर्मूले की आवश्यकता ही नहीं है, क्योंकि फॉर्मूले में आपको एक्स मानना पड़ता है, जब तक एक्स मानोगे तब तक तो सवाल हो जाएगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई, कोई प्रॉब्लम तो नहीं किसी को? चौबीस ईयर क्लियर है। अगर आप इसको बेसिक से करेंगे तो आपको मानना पड़ेगा माना धन एक्स रुपए था और ब्याज की दर आर थी, तो तब आप करेंगे कि दुगुना हो गया तो दो एक्स माइनस एक्स ब्याज मिला, तब फॉर्मूले में पुट करेंगे, तो जो बहुत ज्यादा है। ओके समझते हैं, कोई बात नहीं है, गलती तो सबसे होती है, धीरे धीरे गलतियों भी सुधरेंगी और सवाल भी अच्छे से होंगे। एक और प्रश्न आपके स्क्रीन, क्वेश्चन है 2.5 माइनस वन अपॉन 3.5 माइनस 2.5 अपॉन Two point five upon zero point seven five plus zero point five zero. Okay, let's see what will be the right answer. Okay, let's see the answer. Okay, okay, बात समझ में आ गई, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Is it clear? Very good. तो बढ़ते हैं सवाल, देखते हैं जवाब क्या मिलता है आप लोगों को यहाँ पर आंसर। तो मुझे उम्मीद है कि आप जवाब अच्छे से देने की कोशिश करेंगे। ओके, तो चलो शुरुआत हो चुकी है आंसर देने की और देखते हैं जवाब क्या मिलता है। बहुत ही तेजी के साथ आप लोग आंसर देने की कोशिश करेंगे। इसका सवाल मुश्किल नहीं है, देखने में बहुत भयंकर लग रहा है लेकिन इतना है नहीं। आप चाहेंगे तो इसको आसानी से कर लेंगे, वैसे देखने में आपको खतरनाक सा दिख रहा है लेकिन इतना खतरनाक है, थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे। ओके, तो let's see what will be the right answer. तो आप ऐसे सवालों को कहाँ बैक एंड से सॉल्व करते हैं? Always be remember these questions always be solve from the back end, क्योंकि जब बैक एंड से सॉल्व करोगे then you can do the question. Let me show you कैसे करेंगे। देखो हम सबसे पहले यहां से शुरू करते हैं, इस वाले को, इस वाले ब्रैकेट को लेते हैं। अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूं तो कितना बनेगा, वन टू फाइव। भाई इन दोनों को ऐड करने पर वन टू फाइव आएगा ना। तो इस ब्रैकेट को लेते हैं तो ये क्या बना, आपने कहा three point two five minus two point five upon one point two five, zero हटाया एक जीरो बढ़ा दिया, एक सौ पच्चीस दूनी ढाई सौ, तो कितना बना थ्री पॉइंट टू फाइव माइनस का टू, तो ये वन पॉइंट टू फाइव हो गया। इस पूरे ब्रैकेट का मान कितना वन पॉइंट टू फाइव, ये क्या हुआ two point five minus one upon one point five. अगर मैं इसको जीरो हटाऊं कितना आ जाएगा, आपने कहा दो जीरो बढ़ा दो, तो इसको कर दें सॉल्व, सौ बटा एक सौ पच्चीस। क्लियर है? यहां तक कोई दिक्कत हो तो मुझे बता देना। अगर मैं इसको डिवाइड करूं, अगर मैं इसको डिवाइड करूं तो ना जाने का जीरो जीरो बढ़ा ले तो आठ बार जाएगा ये, तो टू पॉइंट फाइव माइनस का zero point eight, I think one point seven zero you will get. Clear है? या फिर आप इसको यहां से भी सॉल्व कर सकते थे, two point five minus hundred upon one twenty five हो गया, पच्चीस चौके सौ, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, पच्चीस से पचहत्तर, that is पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस होता है ना। अगर मैं इसकी बात करूं कि भाई पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस माइनस का चार बटा पांच, तब भी आपको आंसर मिल जाएगा। राइट ऑप्शन क्या है, that is one point seven zero. बहुत ईजी था, इजीली समझ में आ गया होगा, इजीली कनेक्ट भी हो गया होगा। बस देखने में भयंकर लग रहा कि दशमलव वाला सवाल आ गया, हम कैसे करें। थोड़ा धैर्य रखिएगा, थोड़ा कूल होके समझिएगा, you will get the answer, everything you will get. Okay.
Okay, now we can, we can continue by next question. एक और सवाल है, चलो बताओ। ए तथा बी की आयु छह अनुपात पांच के अनुपात में है तथा उनकी आयु का योग चवालीस वर्ष है। आठ वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात होगा it's seven is to six, six is to five, four is to three या एट इज टू सेवन। ए और बी की जो आयु है उनका अनुपात अभी छह अनुपात पांच में है और उनकी आयु का योग चवालीस वर्ष है। आठ वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात आपको बताना है। और अगर आपको ऐसा सवाल मिल जाए, ऐसा प्रश्न मिल जाए, तो समझ लेना कि आपकी को आनंद की प्राप्ति होने वाली है, क्योंकि एक नंबर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाला है अगर आप थोड़ी सी मेहनत करेंगे। वो कैसे? मैंने आपको बताया ना, जो भी अगर रेशो का सवाल आपको मिलता है तो वो चीज सीधी रेशो पर अप्लाई कर दो जो उसने बोली है। उसने क्या बोला? और उनका योग चवालीस है और अनुपाती है, तो मैंने दोनों अनुपात का योग ही कर दिया। छह प्लस पांच बराबर चवालीस, तो ग्यारह अनुपात चवालीस के बराबर है। तो एक अनुपात किसके बराबर आया? आपने कहा चवालीस बटा ग्यारह चार के बराबर, तो एक अनुपात चार के बराबर। इज इट क्लियर? ये बात समझ में आ गई। ओके, अब उनकी आयु का, उसने बोला आठ वर्ष बाद, तो पहले इनकी करंट आयु निकालते हैं। ए की आयु चार छह अनुपात थी, बी की आयु चार अनु-, पांच अनुपात थी, तो इनकी एक्चुअल आयु कितनी बनी? आपने कहा एक अनुपात का वैल्यू चार, तो इसकी आयु चौबीस वर्ष बनी, इसकी आयु बीस वर्ष बनी। तो आठ साल बाद क्या हो जाएगा भाई? आठ साल बाद इसकी आयु में आठ साल जुड़ जाएंगे, तो चौबीस प्लस आठ, इसकी आयु तो बत्तीस साल हो गई, और इसकी आयु में भी तो आठ वर्ष जुड़ जाएंगे, ये कितना हो जाएगा? बीस प्लस आठ, अट्ठाईस वर्ष। तो आठ वर्ष बाद ए की आयु बत्तीस वर्ष होगी और बी की आयु अट्ठाईस वर्ष होगी। अगर मैं इसको चार से काटूं, चार अट्ठे बत्तीस और चार सत्ते अट्ठाईस, तो अनुपात क्या होना चाहिए? आठ अनुपात सात। क्लियर है भाई साहब? समझ में आ गया जवाब कैसे करना था? I think all of you already get the concept that how this question will be solve. Clear है? तो एट इज टू सेवन एकदम सही जवाब है, कोई भी दिक्कत नहीं है इसमें। तो बढ़ते हैं आगे, एक और प्रश्न की तरफ कूच करते हैं। ये समझ में आ गया ना सबको कैसे किया है? तो जब भी आपको इस तरह के प्रश्न मिले अनुपात वाले, तो सिंपलीफाई आपको एक छोटा सा काम करना होता है कि जो उसने दिया है उसको अनुपात के साथ परफॉर्म कर दो, you will get the answer. एक और सवाल, यदि किसी भिन्न के अंश को बीस परसेंट बढ़ा दिया, कम कर दिया गया और हर को दस परसेंट बढ़ा दिया जाए तो भिन्न का मान सोलह बटा पचपन हो जाएगा। भिन्न का मान बताओ। If the numerator of a fraction is decreased by 20% and the denominator is increased by 10%, then the value of the fraction will become 16 upon 55. The value of the fraction is what?
तो ये सवाल भी मैंने आपको बहुत अच्छे से बताए हैं और इस तरह के सवाल एग्जामिनेशन में आने की पॉसिबिलिटीज ही बन जाती हैं। तो अगर आप मानेंगे x अपॉन वाई तो it will create a problem. For example हम कई बार करते हैं ना, माना भिन्न x अपॉन वाई, तो ये भिन्न में क्या हुआ, उसके अंश को 20% कम कर दिया गया, तो x माइनस का x गुणा 20% और उसके हर को 10% बढ़ा दिया गया, तो y क्या हो जाएगा, y plus y into ten percent, और भिन्न का मान कितना हुआ, सोलह बटा पचपन। तो ये एक क्रिएटिंग करता है प्रॉब्लम, क्योंकि जितनी बड़ी कैलकुलेशन उतने बड़ा परेशानी आपको। तो हम इसको ऐसे नहीं करेंगे, हालाँकि आप कर सकते हैं लेकिन मैं नहीं कराऊँगा ऐसे। अगर परसेंटेज में दिया है तो आप मान के चलें जो भी चीज होती है वो परसेंटेज में अपने आप में हंड्रेड परसेंट होती है। तो अगर मैंने माना अंश हंड्रेड परसेंट है और उसका हर भी हंड्रेड परसेंट है, तो उसने बोला अंश को बीस परसेंट कम कर दिया, तो मैंने बीस कम कर दिया इसमें से, इसमें दस परसेंट बढ़ गया, दस जोड़ दिया इसमें, तो नया क्या परसेंटेज बना, अस्सी बटा एक सौ दस परसेंट। और भिन्न कितनी बन गई, सोलह बटा पचपन। बस इसको इधर भेज दो पूरा, तो पूरी भिन्न किसके बराबर हो जाएगी, सोलह बटा पचपन इंटू एक सौ दस बटा आठ, तीन, जीरो से जीरो कट गया, ये मत काटो, जीरो जीरो, ग्यारह पंजे पचपन और आठ दूनी सोलह, that is two by five. आसान है, इसको आसानी से कर सकते हैं ऐसे। मेरे हिसाब से आप इसको आसानी से ऐसे कर पाएँगे तो ज्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि इस तरह से आप क्वेश्चन को करेंगे you will get the answer. Again careful, listen carefully again, मैं एक्स वाई का चक्कर नहीं बता रहा हूं आपको। देखो क्या किया मैंने, समझो दोबारा से इसको कैसे समझना है। मैंने माना कि मेरा अंश भी हंड्रेड परसेंट है और मेरा हर भी हंड्रेड परसेंट है, क्योंकि परसेंटेज में बात हो रही थी। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन उसने बोला बीस परसेंट कम कर दिया गया, तो नया वाला भिन्न का अंश कितना बना, बीस कम कर दिया, और नए वाले हर को कितना बढ़ाया, दस परसेंट बढ़ा दिया। तो जो आपके सामने भिन्न परसेंटेज में आई है वो अस्सी परसेंट और एक सौ दस परसेंट के बराबर आई है, ठीक है ना। तो आपने कहा ओके, तो जब अस्सी परसेंट और एक सौ दस परसेंट के बारे में आपकी भिन्न आ गई और वो आपको कितनी बन गई है संख्या में, सोलह बटा पचपन, ये तो बना। तो आपने क्या काम किया, आपने इस पूरी भिन्न को एक भिन्न ना इसको यहां रोक लिया और इसको उधर भेज दिया, तो पूरी भिन्न किसके बराबर हुई, सोलह बटा पचपन मल्टीप्लाई बाई एक सौ दस बटा अस्सी। आप चाहें तो जीरो से जीरो काट लें, ग्यारह पंजे पचपन और आठ दूनी सोलह। हम गड़बड़ कहाँ कर देते हैं, हम इसको पांच बटा दो लिख देते हैं। हम क्या करते हैं, हम इसको इधर ले आते हैं। तो याद रखिएगा हमेशा ये परसेंटेज ही उधर जाएगा, ये इसमें रूल रखिएगा याद, ये जो परसेंटेज है ये ही मूव करेगा उधर, ये मूव नहीं होगा इधर। भिन्न जहां है वहीं रहेगी, सिर्फ परसेंटेज को भेजेंगे। हम कई बार गलती क्या कर देते हैं, हम भिन्न को इधर ले आते हैं, जो हमें गलती का चांसेस बढ़ जाते हैं और हमारा सवाल गलत होने की कगार पर पहुंच जाता है। तो हमें सवालों को गलत नहीं करना है, हमें सवालों को अच्छे से समझना है और जानना है।
तो मुझे लगता है कि ये सवाल आपको समझ में आया होगा। तो आज के ये 20 प्रश्न आपको कैसे लगे मुझे ज़रूर बताएं। काफ़ी कोशिश की गई है अच्छे अच्छे सवाल देने की, और अगर आपको इस तरह के सेशन लगातार चाहिए और तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। एवरी डे सेम टाइम में पढ़ाता हूं, तो आप आसानी से जोड़ सकते हैं मैथमेटिक्स की प्रॉब्लम को लेकर के, और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे कि आपको इसी तरह के नोटिफिकेशन लगातार मिलते रहे और आप एक भी सेशन को मिस ना कर पाएँ।